नमस्कार डॉली पोर्वाल किचन में आपका स्वावगत है आज मैं बनाने जा रहे हूं स्पाइसी पालक पनीर आईए बनाते हैं आज हम बनाने जा रहे हैं पालक पनीर पालक पनीर बनाने के मैंने कडाई रख दिया है उसमें यहाले बड़े दो चवब्र अ'll डाल दिया है जरुक्लडिया है हम इसमें अपने मसाली हट करेंगे यह मैंने आठ काली मिर्च लिए यह दाल चीनी लिए एक रख्डिया तीन लॉंग लिए दो लाल मिर्च एक तेजपत्ता यह आठ दस लेसुन की कलियों को कद्दू कस कर लिया है हम इनको डाल देंगे मसाल को भी लेंगे एक मैंने यह प्याज एक मैंने यह प्याज काटकर लिए इसको भी डाल देंगे मलन को गुलावी होने तक बूने दें अब भी देंगे अब अब इसमें दो बिंच नाल देंगे एक चूटा चम्मच जीरा एक चूटा चम्मच भ़ियां पावडर एक चौधाई चम्मच लाल मिर्च पावडर आदा चम्मच कश्मीरी मिर्च और यह मैंने यह मैंने तीन टमाटर दो हरी मिर्च एक इंच अधरक के टुकड़े का पेश्ट बना लिया है इसको हम इसमें डाल देंगे एक चूटा चम्मच हल्दी पावडर हम सारी मसालों को तब तक भूजेंगे जब तक और नहीं निकलने लगता इह कितनी अच्छी कुस्भू आ रही है मसालों की इन सम मसालों को डालक पालक में बहुत अच्छा टेस्ट आता है पालक की सबजी में अब हम इसमें ये छोटी एक कटोरी मलाई क्रेस घर की इसको डाल देंगे अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे एक कप मैंने पानी डाल दिया है इसको थोड़ी देर दूनेंगे एक बड़ा चम्माश नमक डाल देंगे इसको थोड़ी देर ओबलने देंगे ऐसे ही अब अब हम इसमें ये एक चम्मत कसूरी मैथी डाल देंगे आतों से रगड़कर इसको मिक्स कर देंगे अब हमारे मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो गए है अब हम इसमें ये एक सो पचास ग्राम पनीर लिया है मैंने काटकर इसको भी हम डाल देंगे इसको मिक्स कर देंगे और दो तीन मिनट के लिए इसको हम वाला आने देंगे दो तीन मिनट इसमें पनीर डालने के बाद दो तीन मिनट सब्जी और मैं वाला गया है एक बड़ी कटोरी पालक डालेंगे ये मैंने पालक को दोजग्राम पालक को दुलकर वाल लिया था और उसे मैंने मिक्सी के जार्म डालकर पीस लिया था ये मैंने तो कटोरी पालक डाल दिये है हम इसको मिक्स कर देंगे अब हम इसमें वाला आने देंगे अच्छे से हमारी सबजी बंगर तयार है कितना अच्छा टेक्शर आया है सबजी का और उतना ही अच्छा स्वाद भी है इसका ला जवाब स्वाद होता है इस पालक का अब हम पालक पनीर को एक प्याले में कर लेंगे अगर आपको हमारी रेस्पी पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू एपी कुकिंग